जी हाँ मित्रों, तो economy doubt दरबार के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों ने अलग-अलग मुझे जो प्रश्न पूछे होते हैं उसके मैं कुछ जवाब बना रहा हूँ। NEER और REER के बीच अंतर क्या है, फॉर्मल और इनफॉर्मल वर्कर्स के बीच क्या अंतर है, GDP डिफ्लेटर क्या होता है, पब्लिक अकाउंट का पैसा किधर जाता है, ईपीएफ और पीएफआरडीए में क्या फ़र्क है, अटल पेंशन स्कीम किसके लिए, ये कुछ doubt मुझे विद्यार्थियों ने पूछे थे, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले विनम्र का प्रश्न कि ये NEER और REER समझ में नहीं आया, ये क्या है। साउथ इंडिया के एक फेमस डायरेक्टर हैं एस शंकर, उन्होंने 1998 में एक मूवी बनाई थी जीन्स, ऐश्वर्या राय हीरोइन थी, 30 करोड़ रुपए उसने कमाए। तो आप मुझे बताइए ये एक फैक्ट के हिसाब से क्या आप बोल सकते हैं कि एस शंकर कोई बहुत जोरदार डायरेक्टर है या फ्लॉप डायरेक्टर है? और ये तो 30 करोड़ इसने कमाया, जबकि हम तो एक बेंचमार्क लेके चलते हैं कि नहीं 100 करोड़ की मूवी बने तो ही हिट मानी जाती है। तो क्या इस मानदंड पे हम कहें कि वो हिट है या फ्लॉप है? तो आप कहेंगे ये इन्फॉर्मेशन बहुत कम है हमारे पास, हमें और फैक्ट्स चाहिए, करेक्ट। तो थोड़ी और फैक्ट्स निकालो ना कि यही डायरेक्टर ने 2007 में बनाई थी शिवाजी द बॉस, जो 157 करोड़ कमाया। फिर 2010 में रोबोट बनाई थी, 150 करोड़ कमाया। तो अब बात आई है कि ये हिट है या फ्लॉप। तो अगेन आप कहेंगे नहीं, एक एवरेज निकालते हैं इसके अंदर से। तो एवरेज कैसे निकल सकता है कि इनकी 3 मूवी थी, इतना इतना पैसा कमाया, तो A plus B plus C divided by three ऐसा एवरेज निकालो तो कुछ बोल सकते हैं एवरेज इनकी हर मूवी इतना कमाती है। और बेंचमार्क अगर हम कुछ नंबर लेके चलें कि मान लीजिए मिनिमम 100 करोड़ कमाना चाहिए तो हिट डायरेक्टर है, उस हिसाब से या, या तो हिट या फ्लॉप है, राइट। अब उसी तर्ज पे आप सोचिए कि अगर मैं आपको ऐसा कहूँ कि जनवरी 2018 में एक डॉलर सिक्सटी थ्री Rupee में मिलता था और फिर अक्टूबर 2018 में वही डॉलर एक डॉलर सेवेंटी फोर में मिलता था, तो क्या ये इतनी इन्फॉर्मेशन पर्याप्त है आपके लिए कुछ बोलने के लिए कि भारत का रुपया जोरदार है, कमज़ोर है, क्या है? अब सिर्फ आप इतनी इन्फॉर्मेशन से चलेंगे तो आप कहेंगे अच्छा डॉलर पहले सिक्सटी थ्री Rupee में मिलता था, अभी सेवेंटी फोर में मिल रहा है, यानी डॉलर में सेवनटीन परसेंट वो पहले से ज़्यादा स्ट्रांग हो गया। लेकिन मेरा आपको वही प्रश्न है जो इधर मैंने एस शंकर के बारे में पूछा कि उसकी एक मूवी बोल के आप ये कह सकते हैं वो हिट है या फ्लॉप है। No, you require more data. Similarly यहाँ पर क्या ऐसा तो थोड़ी है कि हम सिर्फ और सिर्फ Rupee currency को डॉलर में कन्वर्ट करके ही अपना इंटरनेशनल trade चलता है, ऐसा तो नहीं है। चीन के साथ trade करते होंगे युआन में कन्वर्ट करते होंगे, जापान के साथ येन में, ब्रिटिश के साथ तो पाउंड में। तो सिर्फ एक नंबर को देख के हम कैसे बोल सकते हैं? जैसे कॉलमनिस्ट चला मोदी सरकार की नीतियाँ खराब है ये वो, well that is not rational, तार्किक न्यायोचित नहीं है। तो हमने और डेटा ग्रहण करना होगा कि अच्छा डॉलर का इतना स्ट्रेंथ बढ़ा तो उसी ज़माने में यूरो के सामने Rupee का क्या सेंस चल रहा था और सऊदी की रियाल currency के सामने Rupee का क्या सीन चल रहा था। तो कुछ इन तीनों के आप आंकड़े निकालो तो पता चले कि जिस टाइम फ्रेम में डॉलर रुपये के मुकाबले 17 परसेंट स्ट्रांग हुआ, उसी टाइम फ्रेम में यूरो रुपये के मुकाबले 11 परसेंट स्ट्रांग हुआ और रियाल रुपये के मुकाबले 11 परसेंट स्ट्रांग हुआ। तो अब आप कुछ इसका एवरेज नंबर निकालो कि तीन अब मेरे पास परसेंटेज है 17, 11, 11, इन तीनों का मैं सिंपल एवरेज कुछ निकालूं और फिर मैं उस हिसाब से बोलूँ कि मेरा ये कुछ बेंचमार्क है कि इतने परसेंटेज से ज़्यादा स्ट्रांग या वीक हुआ तो अपनी currency जोरदार है या ख़राब है या व्हाट, और उसके मुकाबले बाकी सब अलग अलग देश की करेंसियों का क्या परफॉर्मेंस रहा। तो फिर आप कुछ रैशनल बात कर रहे हैं। जस्ट लाइक कि यहाँ पर सिर्फ एक मूवी नहीं, इस डायरेक्टर की तीन मूवी का क्या प्रदर्शन रहा था और फिर उनका मैं कुछ एवरेज निकाल के एक नंबर लेके आऊँ कि अच्छा ये सौ करोड़ कमा रहे हैं इसलिए ये एक हिट डायरेक्टर हैं, then it is rational. Similarly यहाँ पर ये सारे अपने पास परसेंटेज परसेंटेज मिल रहा है तो हमने कुछ एवरेज निकालना चाहिए, लेकिन यहाँ पर सिंपल एवरेज निकालेंगे तो वो सही नहीं रहेगा, क्योंकि हो सकता है अमेरिका के साथ हम बहुत सारा व्यापार करते हो और सऊदी अरब के साथ हम सिर्फ ऑयल का इंपोर्ट का कुछ काम करते हो। तो इसको ज़्यादा रैशनल तार्किक बनाने के लिए हम सिंपल नहीं वेड एवरेज निकालेंगे। वेड एवरेज मतलब क्या, भारांक उसको बताया जाए कि three A plus two B plus one C divided by C. वो ऐसी बात कि मान लीजिए तीन ही currency हो तो डॉलर में अपना डील जो हो रहा है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है तो मैं इसको तीन टाइम्स वेट दूँ, और यूरो के साथ जितना हो रहा है उसको टू टाइम्स वेट दूँ, और सऊदी के साथ अपना मर्यादित trade हो रहा हो तो मैं उसको मान लीजिए सिर्फ वन टाइम वेट दूँ, तो three plus two plus one यानी टोटल वेट कितना हो सिक्स, तो फिर वैसा कुछ एवरेज निकालो three A plus two B plus one C divided by six. तो ऐसा कुछ आप निकालेंगे, उसे हम कहते हैं NEER, nominal effective exchange rate. और फिर उस हिसाब से आप जो भी नंबर आए, मान लीजिए नंबर आता है हंड्रेड या हंड्रेड टेन कुछ, तो भारत का इतना दिख रहा है, चीन का क्या दिख रहा है वगैरह, आप फिर कंपैरिजन करेंगे, then you will get some idea कि exchange rate जो भारत का कम या ज़्यादा हुआ वो अच्छा था या बुरा था। जस्ट लाइक इनका तीन का हम एवरेज निकालते फिल्मों का, और फिर हमें पता चलता कुछ कि अच्छा इस हिसाब से वन फिफ्टी या हंड्रेड करोड़ एवरेज कमा रहे हैं तो ये अच्छे हैं या फ्लॉप डायरेक्टर है। अब आगे बढ़ते हैं कि ये तो NEER समझा, अभी REER क्या है, रियल इफेक्टिव Exchange Rate. मैं वापस आऊँ, इनकी तीन मूवीज़ थी जिसमें से दो करीब डेढ़ सौ करोड़ कमाती हैं, जबकि एक मूवी 1998 में बनी उसने सिर्फ तीस करोड़ कमाए। तो अब हम उसको कैसे मेजर करें, तीस करोड़ कमाए मतलब ख़राब चीज़ है या अच्छी चीज़ है? तो वो तो स्वाभाविक है आपने उसका प्रॉफिट लॉस के हिसाब से देखना हो। मान लीजिए उसका प्रॉफिट था प्योरली मान लीजिए तीस करोड़, तो क्या वो अच्छा है या बुरा? आप कहेंगे नहीं सौ करोड़ कमाए तो वो अच्छा माना जाता है। लेकिन आप समझिए मित्रों कि 1998 में जो तीस करोड़ रुपए था, शायद उसकी वैल्यू आज के ज़माने में, शायद उसकी वैल्यू आज के ज़माने में सौ करोड़ के बराबर होगी, क्योंकि उस ज़माने में महंगाई कम थी। तो तीस करोड़ में इतना सारा गाड़ी बंगला और सब खरीद पाते जो आप शायद आज की तारीख में उतना खरीदने के लिए हमको सौ करोड़ चाहिए।
तो यानी हमने इस नंबर्स को inflation के साथ एडजस्ट करना होगा। ये भी हो सकता है कि 2010 में 150 करोड़ में जितना का आप परचेज कर सकते थे, आज की तारीख में उतना ही परचेज करना हो तो आपको 200 करोड़ रुपए चाहिए, क्योंकि महंगाई कोरोना के बाद बहुत बढ़ गई है। So again this numbers are not giving us the accurate picture, यानी हमें इसको inflation यानी महंगाई के साथ एडजस्ट करना होगा। प्रश्न है लेकिन क्यों एडजस्ट करना है? तो मैं वापस आऊँ, हमारी तो जो बात चल रही थी inflation और exchange rate के बारे में। मान लीजिए currency exchange rate कुछ ऐसा चल रहा हो कि एक फॉरेन बायर रशिया से एक डॉलर में 500 ग्राम चाय खरीद सके, एक फॉरेन बायर चाइना से एक डॉलर में 500 ग्राम चाय खरीद सके, एक फॉरेन बायर, वही फॉरेन बायर मान लीजिए भारत से एक डॉलर में 500 ग्राम चाय खरीद सके। मान लीजिए ऐसा एक इक्विलिब्रियम बना है कि हर एक देश से, ये अमेरिकन फॉरेन बायर है, हर एक देश से, रशिया से, चाइना से, भारत से एक डॉलर में 500 ग्राम चाय खरीद सकता है। लेकिन फिर किसी कारण से भारत में मान लीजिए अल नीनो इफेक्ट आ गया, जिससे मानसून ख़राब हो गया, या कोई नया जात का कुछ डिजीज़ हो गया, रोग हो गया पौधों को, और इसके चलते अपना चाय का उत्पादन कम हो गया हो। तो जो भी चीज़ की शॉर्टेज हो जाती है, आप जानते हैं, फिर उसकी किल्लत होती है, तंगी होती है, तो वो चीज़ महंगी हो जाती है। तो भारत की चाय महंगी हो जाएगी, यस। तो फिर ऐसी सिचुएशन हो सकती है कि बाद में भारत में आप एक डॉलर देकर भी आपको 300 ग्राम ही चाय मिले 500 की जगह, क्योंकि शॉर्टेज है इसलिए कम मिल रही। जबकि उसी समय चीन और रशिया में मान लीजिए 500-500 ग्राम चाय आप एक डॉलर देकर खरीद रहे हैं। ऑफकोर्स उसका आप लोकल currency में कन्वर्ट करेंगे फिर खरीदेंगे, पर मान लीजिए ऐसा कुछ इक्विलिब्रियम है। तब बात ऐसी है कि अगर आप नॉमिनल इफेक्टिव Exchange rate के नंबर जो निकालेंगे उसकी मदद से आपको ये पता नहीं चल पाएगा कि भारत के अंदर महंगाई चाय की बढ़ गई और इसके चलते अपना एक्सपोर्ट अब अच्छा हो नहीं पाएगा। क्योंकि आप सोचो वो जो भारत का अंदर से खरीदने वाला अमेरिकन बायर था वो तो भाग जाएगा ना कि मैं तो चाइना, श्रीलंका या केन्या से खरीदता हूँ चाय, आपकी तो बहुत महंगी है, राइट। तो ही विल शिफ्ट अवे, वो आदमी इस तरफ चला गया चीन के पास। तो ऐसी जो स्थितियों का निर्माण होगा वो NEER nominal effective exchange rate के आंकड़े देखकर हम अनुमान नहीं लगा सकते, क्योंकि हम उसमें inflation को एडजस्ट नहीं कर रहे। So we have to come up with a new number जिसको हम कहते हैं real effective exchange rate, REER. तो नॉमिनल इफेक्टिव Exchange rate यानी NEER, उसमें से आप inflation महंगाई को माइनस करते हैं, भारत में क्या है, दूसरे देशों में क्या है, फिर आपको जो नंबर मिले, आपको सीधा माइनस नहीं करेंगे उसकी कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला, ये तो समझाने के लिए कि नॉमिनल में से inflation को माइनस करो तो आपको real effective exchange rate REER मिलेगा। So that is NEER and REER. अब उसकी मदद से इंटरप्रिटेशन क्या होता है कि ये अगर 100 नंबर हैं NEER या REER, फिर वो अगर बढ़ के हो जाए 120 तो वो अच्छा है या बुरा, 80 हो जाए तो अच्छा है या बुरा। अब देखिए अच्छा है या बुरा वो भी डिपेंड करता है, आप इंडियन इंपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ रहे हैं या इंडियन एक्सपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ रहे हैं। खैर वो भी सब लंबी कहानी है।
वो फुल लेंथ लेक्चर सीरीज़ में हम लोग पढ़ चुके हैं। ये तो लेक्चर के बाद कुछ लोगों को doubt रहे तो उसको मैं सॉल्व कर रहा था, तो जो चीज़ पढ़ी थी उसको और ज़्यादा गोल गोल कर आसान करके ये समझाने की कोशिश using this South Indian movie director के एग्जाम्पल्स। मित्रों, ये जो economy है मैं पढ़ाता हूँ Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पर, और उसमें भी प्रेजेंट कोर्स वो तो लगभग ख़त्म होने को है फरवरी महीने से, अब मेरे नए वापस कोर्स लॉन्च होने वाले हैं। Unacademy आप उसको सोच सकते हैं वो Disney, Hotstar, Netflix, Amazon Prime जैसी चीज़ें कि आप एक सब्सक्रिप्शन लेते हैं और अलग-अलग सब्जेक्ट के सभी एजुकेटर्स के सारे पेड कोर्सेज अनलॉक हो जाते हैं। तो ये है Unacademy का ऐसा प्लस प्लेटफॉर्म या plus package. Live classes by top educators, आपको प्रीलिम और मेंस के test series मिलते हैं, मेंस के test series इवेल्युएशन के साथ नोट्स 2.0 उसकी डिजिटल एक्सेस मिलती है, doubt सॉल्विंग के अलग बैचेज होते हैं, ये सब चीज़। और अभी रिपब्लिक डे है बोल के 20% डिस्काउंट चल रहा है, कूपन कोड यूज़ करें mrunal dot O R G. अब ये चीज़ को हम और इसके अंदर एक चीज़ ऐड करें, उसे हम कहते हैं आइकॉनिक एड ऑन, कि जहाँ पर इन सब के अतिरिक्त एडिशनली आपको one on one live mentorship by the mentors, फिर ये जो नोट्स 2.0 प्रिंट डिजिटल एक्सेस है उसकी आपको प्रिंटेड एक्सेस मिले, और बाकी भी सब डेली कंटेंट और प्रैक्टिस वगैरह की सेशन और सेगमेंट्स हैं। So that is iconic add on. ये सबसे फ़ायदा भी होता है। Unacademy ने अब तक 400 से ज़्यादा टॉपर्स उनको लाभ हुआ है। So you can take benefit of this. और इसका discount code mrunal dot O R G और लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में। खैर आगे बढ़ते हैं तो NEER वर्सेस REER, ये एक हमने doubt सॉल्व किया। अब उसके बाद नेक्स्ट है फॉर्मल वर्सेस इनफॉर्मल, क्या GDP डिफ्लेटर, क्या पब्लिक अकाउंट, ईपीएफओ वगैरह, लेकिन वो नेक्स्ट वाले वीडियो में बनाते ताकि क्या इसका हेडिंग अलग हो जाए तो जो भविष्य में इसको सर्च कर रहा है उसको सीधा ये चीज़ तक वो पहुंच सके। Anyway, so that's it, see you in the next video, let's crack it.